हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आप लोग ai वीडियोस वगैरह को जनरेट करते वक्त एक consistent Charector को कैसे क्रिएट कर सकते हो। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा, जब भी आप लोग किसी भी स्टोरी के अकॉर्डिंग अपने वीडियोस वगैरह को जनरेट करते हैं प्रॉम्प्ट वगैरह को डाल के, तो अलग-अलग वीडियोस के अंदर अलग-अलग कैरेक्टर्स वगैरह की इमेज होती है, अलग-अलग कैरेक्टर्स वगैरह जनरेट हो जाते हैं, फेस बिल्कुल ही अलग होती है। लेकिन इस ट्रिक के अंदर आप लोगों का जो कैरेक्टर होगा वो सेम होगा और क्लोथिंग वगैरह भी आप लोग सेम कर सकते हो प्रॉम्प्ट की मदद से। तो आप लोग का एक consistent Charector आप लोगों के वीडियोस में रहेगा। तो अगर आप लोग स्टोरीज़ वगैरह को क्रिएट करते हो या फिर एनिमेशन वीडियोस वगैरह को क्रिएट करते हो ai की मदद से, तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चलिए बिना ज़्यादा टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें कैरेक्टर को क्रिएट करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ CapCut का टेक्स्ट टू इमेज AI. तो इसके अंदर मैंने ऑलरेडी कई सारे इमेजेस वगैरह को जनरेट किया हुआ है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं अपने प्रॉम्प्ट को टाइप करता हूँ, तो मैं सिंपली यहाँ पे लिख रहा हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हो, a man wearing yellow T shirt, front view, unique face, ऐसे करके। और आप लोग यहाँ पे अपना रेशियो चूज़ कर सकते हो। और इसके बाद में मैं यहाँ पे जनरेट पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा रियलिस्टिक आ गया है। तो मैं यहाँ पे प्रॉम्प्ट में ऐड कर रहा हूँ 3d कार्टून, और इसके बाद मैं दोबारा से जनरेट पे मैं यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूँ। और इसके बाद मैं ये इमेज देख सकते हो। और इसी तरीके से आप लोग रीजनरेट पे क्लिक करके और भी कई सारे इमेजेस वगैरह को जनरेट कर सकते हो। कम से कम आप लोगों को 2 से 4 बार यहाँ पे आप लोगों को इमेजेस वगैरह को जनरेट करना है, और उनमें से जो भी इमेज आप लोगों को पसंद आता है आफ्टर ऑल, उसको आप लोगों को सिंपली अपस्केल करना है और उसके बाद में उसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस इमेज को अपस्केल कर रहा हूँ और अपस्केल करने के बाद में मैं सिंपली इसको एक्सपोर्ट करके डाउनलोड कर लूँगा, ठीक है। तो ये है हमारा इमेज, इसको मैंने एक्सपोर्ट कर लिया है। ये है हमारा फाइनल इमेज। और इसके बाद में हमें वीडियो जनरेशन करना है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को क्रोम पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है pixverse AI. इसके बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बात की थी। तो आप लोगों को यहाँ पे जो सेकंड Website है उस पर क्लिक करना है और एज अ वेब मैं यहाँ पे इसको कंटिन्यू कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप लोगों को टेक्स्ट टू वीडियो वाला साइट देखने को मिलता है। साथ ही साथ जो यहाँ पे इमेज के साथ में आप लोग वीडियोज़ वगैरह को क्रिएट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे कैरेक्टर का एक न्यू ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप लोग सिंपली कैरेक्टर्स वगैरह को क्रिएट कर सकते हो। मैं यहाँ पे सिंपली यहाँ पे एक न्यू कैरेक्टर को क्रिएट कर रहा हूँ प्लस पे क्लिक करके। यहाँ पे आप लोगों को एक इमेज को ड्रॉप करना है, जो कि हमने जो इमेज अभी अभी क्रिएट किया था उसको यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे ड्रॉप कर देना है, या फिर आप लोग अपने खुद के रियल इमेजेस को भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ड्रॉप करने के बाद में यहाँ पे इसको एक नाम देना है और इसके बाद में जनरेट कैरेक्टर पे क्लिक करना है, ठीक है। आप लोगों का जो इमेज है वो बिल्कुल ही क्लियर होना चाहिए। फेस आप लोगों का कुछ इस टाइप से सेंटर में ही होना चाहिए, जैसा कि हमने इमेज को जनरेट किया था। यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ और इसके बाद में हम जाते हैं कैरेक्टर में। यहाँ पे देख सकते हो हमारा कैरेक्टर रेडी हो चुका है। तो इस कैरेक्टर को सेलेक्ट करके आप लोग यहाँ पे कोई सा भी प्रॉम्प्ट लिखोगे, जैसा कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, और उसके बाद में जनरेट पे क्लिक करोगे तो आप लोगों का वीडियो सेम उसी कैरेक्टर के फेस के साथ जनरेट होगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे 3 जनरेशन्स लगाए हैं और देख सकते हो तीनों वीडियो जनरेट होने के बाद में सिमिलर या फिर एग्जैक्ट सेम फेस है इसके अंदर। और यहाँ पे मैं तीनों वीडियोज़ को सबसे पहले मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, ये वाला भी और ये वाला भी, ठीक है।
तो तीनों को डाउनलोड करने के बाद मैं यहाँ पे एक और प्रॉम्प्ट यहाँ पे टाइप करता हूँ ताकि आप लोगों को बिल्कुल ही क्लियर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इस बार में मैंने यहाँ पे, अ, डेजर्ट वाला मैंने प्रॉम्प्ट टाइप किया, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो तीन यहाँ पे क्रिएशंस मैंने किए हैं, तीन वीडियो जनरेट किए हैं यहाँ पे। तीनों को मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ सबसे पहले। तो ये मैंने डाउनलोड कर लिया। इसके बाद मैं एक और प्रॉम्प्ट मैं यहाँ पे टाइप करूँगा जो कि जंगल का होगा। तो मैंने यहाँ पे इसको टाइप कर दिया और इसको भी तीन यहाँ पे मैंने जनरेट किए हैं जनरेशन्स इसके भी, ठीक है। तो यहाँ पे ये है जंगल के तीन वीडियोस, तो इनको भी मैं यहाँ पे सिंपली सबसे पहले डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये वाला डाउनलोड और इसके बाद में ये वाला भी और ये वाला भी, ठीक है। अब इन सबको मैं यहाँ पे कंपेयर करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। हालांकि आप लोगों को पता ही होगा, देख सकते हो इसके अंदर भी सेम फेस है, इसके अंदर भी सिमिलर या फिर सेम फेस है और इसके अंदर भी वही सिमिलर फेस है, ठीक है। और जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आप लोग कंपेयर भी कर सकते हो, सेम टू सेम वैसे ही फेसेस हैं। तो ये एक बहुत ही कमाल का फीचर और कमाल का ai टूल है जिसकी मदद से हम लोग अपनी स्टोरीज़ को और भी अच्छे से क्रिएट कर सकते हैं।
तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया या फिर थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करना। चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।